कि अपने स्वास्त और हेल्थ के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में प्रेस करें बेल आइकन वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए हलो फैंट्स मैं रवी वर्मा और आज मैं बात करूँगा इवियोन 400 कैपसूल के वारे में इवियोन 400 कैपसूल के यूजेस उसके डोजेस और साइड एफेक्ट के बारे में क्योंकि बहुत सारे लोग इवियोन 400 खुद से परशेश करते हैं बीना किसी डॉक्टर के सलाह के और खुद से उसका इस्तमाल करते हैं अपने बालों में लगाते हैं चेहरे पर लगाते हैं अपने नाखुनों में लगाते हैं अपने स्कीन पर उसका इस्तमाल करते हैं बी इसके precaution क्या है किस तरीके से आप अपने चेहरे पर इसका इस्तमाल कर सकते हैं तो मैं आज पूरी तरह से विडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को शेयर जरूर करें ताकि यह इंफर्मेशन दूसरे लोगों तक पहुंच सके और अगर आप म 400 capsule mostly एक बिटामिन ए का capsule है इसमें जो मॉलिकूल मिले हुए है वो टोकोफरॉल एसिटेट है इसे एक संथेटिकल बिटामिन ए कहा जाता है यानि कमपनियों के द्वारा बनाया हुआ बिटामिन ए कहा जाता है इसे बिटामिन ए का बहुत ही important role होता है हमारे बॉडि में बह powerful antioxidant भी कहा जाता है बिटामिन ए एक powerful antioxidant है एंटी ऑक्सिडेंट का काम हमारे बॉडि में free radicals को खत्म करने का होता है free radicals हमारे बॉडि में बहुत तरह ऐसे परवेश करते हैं जैसे pollution हो गया भोजन हो गया water हो गया पानी अगर आप पीते हैं तो भी free radicals आप में परवेश कर करता है आपका जो सेल है वो free radicals के कारण damage होते हैं उसी free radicals को कंट्रोल करता है और खत्म करता है एंटी ऑक्सिडेंट यानि बिटामिन ए आप जान लेते हैं इसके benefits के बारे में अगर आप इवियोन कैप्सुल का इस्तमाल करने तो इसके क्या benefits होंगे मैंने पहले ही बताया रोग परती रोधक चमता को यह बढ़ा देगा जिसके कारण बीमारियों से लड़ने की चमता बढ़ जाएगी आपके सरीर में बहुत ही अच्छी तरीके से immunity को यह boost करता है इसका जो next benefits है वो hair में बहुत ही बहतर देखा गया अगर आपको hair fall की समस्या है तो आप अगर hair fall की समस्या लेकिन इसे control जरूर करता है hair fall की समस्या को इसका जो next benefit है वो acne में बहुत ही बहुत देखा गया है बहुत सारे लोगों की समस्या होती है खासकर लड़कियों में इसकी समस्या कुछ जादा ही होती है तो ऎगर आप इसका इसतमान एक गो drywall को acne पे करते हैं या त बिटामिन E का इस्तेमाल करते हैं तो डाइप्रीज आपका नियंत्रिन में रहेगा इसे कंट्रोल करेगा इव्योन 400 इसका जो नेक्स्ट बेनिफिट है वो ग्लोइंग असकीन एंड ब्रिंकल फ्री असकीन मैंने पहले ही बताया है बिटामिन E एक पावरफुल एंटियोक्स किसीडेंट का काम फ्री रेल्स को खत्म करना होता है फ्री रेल्स करते हैं और उसे खत्म करते हैं अगर फ्री बौडी निकलना सुरू हो जाती है उसे यह बहुत ही हद तक कंट्रोल करता है अगर जाने इसके प्रिकॉसिन के बारे में अगर आप इसका इस्तमाल अपने बालों में या तो आप अपने चेहरे पर या तो फिर नाखूनों में कर रहे हैं तो इसका इस्तमाल बहुत ही जरूरी है कि आप सही ढंग से करें क्योंकि इससे साइड इफेक्ट भी बहुत लोगों को देखा गया है अगर आप इसका इस्तमाल अपने बालों में कर रहे या तो फिर चेहरे पर कर रहे हैं, तो इवियोन 400 capsules के vials को पहले आप अपने a skin, soft skin पर थोड़ा सा हलका सा मातरा ले करके उसके vial का इस्तमाल अपने soft skin पर करें, या तो फिर हाथों में करें या तो फिर कान के पीछे वाले soft skin पे करें और उसे लगभाग 4-5 गंटे तक छोड़ दें अगर वहाँ पे आपको itching या तो फिर redness या तो फिर जलन किसी भी तरीके से कुछ भी महसूस हो तो आप इस 400, even 400 का इस्तमाल ना करें क्योंकि आपको इससे side effect का chances बहुत ही जादा होता है माल लेजिए आपको side effect है अगर itching होती है, redness बगारा, जलन बगारा होती है तो आपको even 400 से side effect है आप इसका इस्तमाल कभी ना करें अपने चेहरे पर या तो अपने बालों में आप जान लेते हैं, even 400 के doses के बारे में, इसका doses बहुत ही important होगा अगर आप इसका इस्तमाल करते हैं, तो आप अपने doctor से सलाह जरूर लें क्योंकि सभी बीमारियों का doses अलग-अलग होता है लेकिन मिली जो इसका dose है, वो एक capsule after meal, यानि खाना खाने के बाद एक capsule आप इसका इसका इस्तमाल करें आप इसका इस्तमाल 10 से 15 दिनों तक कर सकते हैं, लेकिन इसका इस्तमाल रेगुलर न करें आप 5-10 तीनों का gap ले उसके बाद फिर से आप इसका इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन मैं suggest नहीं करूँगा कि आप इसका इस्तमाल regular basis पर करें mostly मैं suggest करूँगा कि आप इसका इस्तमाल करने से पहले आपने डॉक्टर से सलाह जरूर ले अब जानते हैं Evion 400 Capsules के side effect के बारे में अगर आप इसका इस्तमाल regular basis पर कर रहे हैं बीना किसी डॉक्टर के सलाह कर रहे हैं तो इसका जो side effect होगा वो nausea and vomiting के रूप में हो सकता है इसका side effect आपको headache के रूप में भी देखा गया है अगर आप बहुत सारे लोग इसका इस्तमाल regular basis पर करते हैं तो इसका side effect है वो headache के रूप में भी देखा गया है stomach pain के रूप में भी इसका side effect देखा गया है और diarrhea के रूप में भी इसका side effect देखा गया है अगर किसी भी तरह का side effect दीखे तो आप अपने डॉक्टर से तुरंत consult करें अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like करें, share करें अगर अगर आप मेरे नए वीवर्स हैं तो चैनल को subscribe जरूर करें